Hello friends, welcome back to my channel Mona magic. Friends, आप सभी ने दिवाली बहुत अच्छे से मनाई होगी, ढेर सारी मिठाइयाँ भी घर पर बनाई होगी, कुछ मार्केट से बाज़ार से लाई होगी और उन मिठाइयों के कुछ ना कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं। कई बार हम ऐसी रसीली मिठाइयाँ लाते हैं कि उनकी चाशनी बच जाती है। ठीक वैसे ही मेरे पास भी ये चाशनी बच गई थी gulab जामुन की, तो क्यों ना हम इसका फिर से रीयूज़ करें और इसे फिर से एक बार स्वीट बनाएं। बट इस बार कोई टिपिकल स्वीट नहीं बनाएंगे, हम इजी वे में बनाएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसमें आधा टीन से भी ज़्यादा इसमें चाशनी बच गई है। इसके सारे gulab जामुन तो हमने खा लिए फ्रेंड्स, बट इसमें जो चाशनी है वो बच गई है। तो क्यों ना इसका फिर से एक ऐसा स्वीट रेसिपी बनाई जाए, बट एकदम आसान तरीके से। तो चलिए फिर इसे बनाना शुरू करते हैं फ्रेंड्स। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें फ्रेंड्स। तो यहाँ पे इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने ली है ब्रेड। ब्रेड के मैंने करीब करीब तेरह पीस लिए हैं। इनके हमें कॉर्नर्स को कट कर लेना है कैंची से। सारे कॉर्नर्स को आपको निकाल लेना है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे ने मैंने सारे कॉर्नर्स निकाल लिए ब्रेड के। ये जो कॉर्नर्स बचे हैं इन्हें हम ब्रेड क्रम्स बना के कटलेट में यूज़ करेंगे, बिल्कुल भी फेंकेंगे नहीं इन कॉर्नर्स को। तो अब हमने लेना है मिक्सर ग्राइंडर और इसमें ब्रेड के टुकड़े करके हम इसे ग्राइंड कर लेंगे। तो ये देखिए हमारे ब्रेड का पाउडर बनके तैयार हो गया है। सेकेंड बैच भी मैंने इसी तरह कर लिया है फ्रेंड्स। तो मैंने यहाँ पे मिल्क पाउडर लिया है मिठाई के स्वाद को बढ़ाने के लिए। तो आप किसी भी ब्रांड का मिल्क पाउडर ले सकते हैं। तो दस दस रुपये वाले वाले मैंने दो पाउच लिए हैं यहाँ पे मिल्क पाउडर के। तो पहले मैं एक पाउच मिलाऊंगी और उसे मिक्स करूंगी, फिर मैं दूसरा पाउच भी इसमें मिला दूंगी। तो यहाँ पे मैंने दोनों पाउच मिल्क पाउडर के मिला लिए हैं और इसे अच्छी तरह से हाथों से मिला देंगे। अच्छी तरह से हाथों से मिक्स करें। अब हमने लिया रूम टेम्परेचर पर मिल्क। मिल्क आपको ठंडा या गर्म नहीं लेना है, नॉर्मल रूम टेम्परेचर का लेना है और थोड़ा थोड़ा सा मिल्क डालते हुए इसे एक सॉफ्ट डो लगाना है। याद रखिए फ्रेंड्स, डो आप सॉफ्ट लगाएंगे, हार्ड नहीं लगाएंगे। अगर आपका डो हार्ड होगा तो आपके gulab जामुन भी हार्ड बनेंगे। फ्रेंड, झटपट से ये gulab जामुन बन जाते हैं इंस्टेंट और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होते हैं। इन्हें बनाना बहुत ज़्यादा आसान होता है। आप देख रहे हैं इसमें बहुत ज़्यादा मेहनत लगती नहीं है। बस आपको ब्रेड को मिक्सर में चलाना है। स्वाद को बढ़ाने के लिए आपको इसमें मिल्क पाउडर डालना है।
और यहाँ पे हमारा सॉफ्ट सा डो लगकर तैयार हो गया है। मिल्क पाउडर डालना भी पूरी तरह से ऑप्शनल है। अगर आपके पास मिल्क पाउडर है तो डालिए, क्योंकि उससे स्वाद कई गुना बढ़ जाता है, इसलिए मैंने उसे ऐड कर लिया है। तो इसके हम बॉल्स बना लेंगे। चिकने होने चाहिए, कहीं से भी फटे हुए नहीं होने चाहिए, ध्यान रखिएगा इस बात का। एकदम स्मूथ बननी चाहिए आपकी जो gulab जामुन की बॉल्स है। आपका डो एकदम ज़्यादा सॉफ्ट रहना चाहिए। अगर आपका डो सॉफ्ट होगा, आपके gulab जामुन भी उतने ही सॉफ्ट बनेंगे। तो इस तरह से हमारे gulab जामुन बनके तैयार होंगे फ्रेंड्स। दूसरा भी मैं आपको बॉल बनाकर बताती हूँ। यहाँ पे जो फ्रेंड्स हम gulab जामुन बना रहे हैं, एक ब्रेड से एक gulab जामुन बनके तैयार होगा। तो यहाँ पे मैंने तेरह ब्रेड का यूज़ किया था, थर्टीन ब्रेड। तो यहाँ पे मेरे थर्टीन बॉल्स बनके तैयार होंगे। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं आपको कितनी gulab जामुन चाहिए, उतनी आपको ब्रेड लेनी पड़ेगी। तो इसी तरह से मैं सारे बॉल्स बनाकर रेडी कर लिए हैं फ्रेंड्स। यहाँ पे थर्टीन बॉल्स बने हैं थर्टीन ब्रेड से। तो चलिए अब हम इसे फ्राई करने की ओर चलते हैं। इसके लिए आपको कढ़ाई में थोड़ा सा तेल को गरम कर लेना है। तेल जब आपका अच्छी तरह से गर्म हो जाए, फ्लेम को एकदम लो करिए। शुरुआत के एक मिनट तक आप इन्हें लो फ्लेम पर ही रखिए, तुरंत इसे टच नहीं करिएगा। वन मिनट के बाद ही आप इसे टच करेंगे। उसके बाद चाहे तो आप इसे मीडियम फ्लेम पर कंटिन्यू आप इसे चलाते हुए अच्छी तरह से गोल्डन फ्राई करेंगे। जो आपके gulab जामुन का ब्राउनिश कलर होता है, गोल्डन ब्राउनिश, वो कलर आप इसमें लेकर आएंगे। आपको इसे कंटिन्यू चलाना है। आपको डायरेक्ट इसमें बड़ी झारा या चम्मच नहीं लगाना है, छोटी चम्मच से आप पहले इसे मूव करेंगे ताकि इनका शेप भी ना बिगड़े और ये आसानी से पलटते जाएं। आपको इसे कंटिन्यू गोल गोल चलाते जाना है ताकि ये सब तरफ से इवन फ्राई हो। फ्लेम का आप ध्यान रखेंगे, मीडियम फ्लेम पर ही आप इसे फ्राई करेंगे। आपको तब तक फ्राई करना ही नहीं जब तक इसमें ओरिजिनल gulab जामुन वाला कलर नहीं आ जाता। बहुत ही जल्दी फटाफट से ये gulab जामुन बनके तैयार हो जाते हैं। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, इन पर कितना अच्छा कलर आ गया है gulab जामुन का। अब हम इसे निकाल लेंगे। सेकेंड बैच भी हम इसी तरह फ्राई कर लेंगे। हमारे एक भी gulab जामुन फटे नहीं हैं क्योंकि हमने इनमें क्रैक नहीं रखा था। आप भी इसी तरह बनाएंगे, बिल्कुल क्रैक्स नहीं होने चाहिए तो आपके gulab जामुन भी बिल्कुल भी फटेंगे नहीं।
तो बस फ्रेंड्स, हमारे gulab jamun फ्राई हो गए हैं। कंटेनर में जो हमारी चाशनी हुई थी, बची हुई, उसे हमने गर्म करने के लिए रख दिया है। इसे अच्छी तरह उबलने देंगे हम दो मिनट के लिए। अगर आपके पास चाशनी ना हो, चाशनी फ्रेश चाशनी बनानी हो तो आप एक कटोरी शक्कर में एक कटोरी पानी दोनों समान मात्रा में लेंगे और दस मिनट बॉयल करके एक तार की चाशनी बना लेंगे। यहाँ पे हमारे पास चाशनी बची हुई थी, जिसका हमने यूज़ किया है। तो आप शुगर और पानी समान मात्रा में लेकर शुगर सिरप भी बना सकते हैं। तो इसे दो मिनट मैंने अच्छी तरह से उबाल लिया चाशनी को। अब हम इसमें ट्रांसफ़र कर देंगे हमारे बनाए हुए gulab जामुन। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स कितने अच्छे लग रहे हैं gulab जामुन। इन्हें देखकर कोई भी ये नहीं बता सकता है कि ये ब्रेड से बने हैं और स्वाद में भी बहुत लाजवाब बनते हैं। तो आप भी इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर करिएगा फ्रेंड्स। इन्हें हम ढककर चार से पाँच घंटे के लिए छोड़ देंगे। पाँच मिनट तक हम इसे उबलती हुई चाशनी में पकाएँगे। पाँच मिनट के बाद हम गैस को ऑफ़ कर देंगे और ढककर पाँच घंटे के लिए इसे छोड़ देना है। चार पाँच घंटे में आपके gulab जामुन बनके तैयार हो जाएँगे। तो पाँच घंटे बीत चुके हैं फ्रेंड्स। तो अब मैं इसे निकाल लूँगी एक प्लेट में, सर्विंग बाउल में। तो बढ़िया से हमारे ब्रेड के गर्मा गर्म gulab जामुन बनके तैयार हैं। मैंने इसे दोबारा से गर्म कर लिया सर्व करते समय फ्रेंड्स, क्योंकि gulab जामुन है, वो गर्मा गर्म ही अच्छे लगते हैं। और अभी है सर्दियों का मौसम तो इस टाइम पे तो gulab जामुन को सर्व करते समय गर्म ज़रूर करें आप। रेसिपी अच्छी लगी हो फ्रेंड्स मेरी तो लाइक ज़रूर करिएगा, फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर ज़रूर करिएगा। इसके ऊपर मैं डाल रही हूँ फ्रेंड्स थोड़ा सा बादाम का पाउडर। बादाम को मैंने कद्दूकस कर लिया था और उसे मैं गार्निशिंग के लिए यूज़ कर रही हूँ। आप यहाँ पे डेसिकेटेड कोकोनट का भी यूज़ कर सकते हैं या फिर आप ऐसे ही इसे खा सकते हैं। तो फ्रेंड्स तैयार हो गए हमारे ब्रेड के बनाए हुए सुपर सॉफ्ट gulab जामुन। मेरे चैनल पर डेली रेसिपीज़ आती है फ्रेंड्स, तो डेली रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि आप डेली रेसिपीज़ मेरी देख पाएँ।